सिद्ध कीजिए कि यहाँ हमें सिद्ध करना है, एक सारणिक दिया है लेफ्ट हैंड साइड में, उसका मान चार A square B square C square के बराबर है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड में सारणिक देखते हैं जो हमें मिली है, वो है A square B C A C plus C square, ये उसकी पहली पंक्ति है। दूसरी पंक्ति है A square plus A B B square A C, और तीसरी पंक्ति है A B B square plus B C C square, ये उसकी तीसरी पंक्ति है। ये हमें सिद्ध करना है जिसका कि लेफ्ट हैंड साइड एक सारणिक है। अब यहां हम देखते हैं कि देखो पहली जो, पहला जो स्तंभ है उसमें से ए कॉमन लिया जा सकता है, दूसरे स्तंभ में बी और तीसरे स्तंभ में, तीसरे कॉलम में हम सी कॉमन ले सकते हैं। तो हमने पहले स्तंभ से तो ए, सी वन से ए, बी वन से सी टू से बी और सी थ्री से सी कॉमन ले लिया। ए बी सी तो बाहर आ गया और हमारा सारणिक अंदर क्या रह गया, ए, ए प्लस बी, बी, ये हमारा पहला स्तंभ रह गया। दूसरा स्तंभ है C B, B plus C, A plus C, तीसरा स्तंभ में A plus C, A C, ये हमारा तीसरा स्तंभ हो गया। हमने सी वन से तो ए कॉमन ले लिया, सी टू से बी कॉमन ले लिया और सी थ्री से सी कॉमन ले लिया। ए बी सी हमारा बाहर आ गया। अब हम यहां देखते हैं कि यदि हम पहले स्तंभ में, पहले स्तंभ में दूसरे स्तंभ को जोड़ दें तो हमें पहला पद क्या मिल जाएगा, ए प्लस सी। और यदि हम तीसरे स्तंभ को घटा दें, ए प्लस सी को घटा दें, तो हमें यहां जीरो मिल जाएगा और हमें जीरो चाहिए, इसलिए हमने क्या किया, संक्रिया का प्रयोग किया कि C1 रिप्लेस कर दिया C1 plus C two minus C three से। हमने पहले कॉलम में दूसरे को जोड़ा और तीसरे को घटा दिया, C1 replaced by C1 plus C two minus C three, तो यहां तो हमें जीरो मिल गया। A प्लस बी में बी जोड़ा और ए घटा दिया तो हमें क्या मिल जाएगा, दो बी। इसी प्रकार यदि हम बी में बी प्लस सी जोड़ें और सी घटा दें तो हमें क्या मिल जाएगा, दो बी, हमें दो बी मिल जाएगा। जो दूसरा और तीसरा स्तंभ है वो एज इट इज रहने दिया, सी बी और बी प्लस सी ऐसे कैसे रहने दिया, ए प्लस सी, ए और सी, ये हमारा तीसरा स्तंभ है, इसको ऐसे ही रहने दिया। तो हमने जीरो प्राप्त करने के लिए, ताकि हमारी कैलकुलेशन आसान हो जाए, हमारा प्रसार आसान हो जाए, इसलिए हमने C1 को रिप्लेस कर दिया, C1 में जोड़ दिया C2 को और C3 को घटा दिया। और हम जानते हैं कि यदि किसी सारणिक में हम किसी भी स्तंभ को दूसरे स्तंभ से जोड़ें या घटाएं तो सारणिक के मान में कोई अंतर नहीं आता, मान अपरिवर्तित रहता है। इसलिए हमने C1 रिप्लेस कर दिया C1 plus C two minus C three से।
अब यहाँ हमें देखो जीरो मिल गया है, तो पहले स्तंभ में अब हम दो बी को कॉमन ले सकते हैं। यहाँ दो बी पहले स्तंभ से कॉमन लिया जा सकता है। हमारा दो बी कॉमन लेने से सारणिक क्या बन जाएगा, दो बी तो बाहर आ गया, A plus A, A B C ये पहले से ही है, सारणिक बन गया जीरो एक एक। दूसरा स्तंभ एज इट इज है C B B plus C, तीसरा स्तंभ एज इट इज है A plus C A C, ये तीसरा स्तंभ एज इट इज है। अब हम क्या करते हैं, अब यहां इन दोनों का देखो गुणा तो हो गया ए बी सी गुणा दो बी स्क्वायर, ये मान तो हो गया दो A square A B square C. अब हम यदि एक में से इस एक को घटा दें, हम यदि एक में से इस एक को घटा दें, अर्थात यदि हम are to को घटा दें आर थ्री से, आर थ्री में से are to को घटा दें तो हमें यहां पर भी जीरो मिल जाएगा। और ये b जो है ये b प्लस सी में से घटेगा तो क्या रह जाएगा, c। यदि c में से a को घटाएंगे तो c माइनस ए रह जाएगा। हमें फायदा क्या होगा कि एक जीरो यहां पर भी मिल जाएगा। तो हमने R three minus R three minus R two किया, तो तीसरी जो पंक्ति है वो क्या बन जाएगी, जीरो, एक में से एक घटाया जीरो, बी प्लस सी में से बी घटाया तो सी बच गया, सी में से इस सी में से इस ए को घटाया सी माइनस ए, और शेष दोनों पंक्तियां पहली और दूसरी एज इट इज लिख दी, zero C A plus C, एक बी ए, ये हमारी एज इट इज है। तीसरी पंक्ति में से हमने क्या किया, तीसरी पंक्ति में से घटा दिया दूसरी पंक्ति को, ए बी सी का गुणा कर दिया दो बी से, तो ये मान हो गया दो ए बी स्क्वायर सी। अब हम प्रसार कर सकते हैं, तो देखो जीरो जीरो से उसका सहखंड करेंगे, तो अब हम स्तंभ के अनुसार प्रसार कर लेते हैं। तो यहां एक है, एक को हमें किससे गुणा करना पड़ेगा, एक को अपने सहखंड से गुणा करना पड़ेगा, ये एक माइनस का रहेगा, इसलिए अब हमने प्रसार किया, तो प्रसार से हमने क्या मान प्राप्त किया, माइनस सी गुणा सी माइनस ए। ये सी इस सी माइनस ए से गुणा होगा, माइनस का इसलिए आएगा क्योंकि जो एक है ये मध्य के पोजीशन में है, इसका जो इसका जो प्रसार होगा इसलिए यहां पर माइनस का चिन्ह आएगा। तो माइनस सी किससे गुणा हो गया, ये सी सी माइनस ए से गुणा हो गया। माइनस चिन्ह में आता है और क्योंकि माइनस पहले से ही है तो ये मान हो जाएगा अब प्लस सी इस ए प्लस सी से गुणा हो गया, तो सी गुणा हो गया ए प्लस सी से। हमने इस एक से इसके सहखंड का गुणा कर दिया तो हमें क्या मान प्राप्त हो गया, माइनस सी गुणा C minus A plus ए प्लस सी गुणा सी, जैसा हम प्रसार करते हैं उस प्रकार से हमने प्रसार कर लिया। ये दो जीरो जो हैं इनसे हमें फायदा ये हुआ है कि अब हमें इनको सहखंडों से गुणा नहीं करना है। जीरो से हम किसी को भी गुणा करेंगे सहखंड को तो मान जीरो हो जाएगा। अर्थात जो मंझला ब्रैकेट है वो सरल होने से क्या आ गया, ये हो गया दो A B square C as it is है, मंझला ब्रैकेट को सरल किया, minus C square plus A C plus A C plus C square आ गया। सी स्क्वायर प्लस का है माइनस का है, कैंसिल हो गए, अर्थात मान कितना हो गया ब्रैकेट में दो ए सी। गुणा किया, गुणा करने से हमें मान प्राप्त हो गया चार A square B square C square, जो कि हमारा राइट हैंड साइड है। इसलिए left hand side equal to right hand side. हमने दिए गए सारणिक का मान सिद्ध कर दिया चार A square B square C square के बराबर है। इति सिद्धम।